Hello GW soldiers! तो आप सब लोग को लगता होगा कि गॉल्फ के बॉल में डिम्पल क्यों होता है? ये डिम्पल इसलिए गिया जाता है कोई कि पहले बच्चों ये गॉल्फ के बॉल स्मूथ हाते थे और देखा गया कि जब गॉल्फ के बॉल पुरानी हो जाते हैं तो वो ज्यादा स्पीड से मूफ कर पाते हैं तो इंदेसंस रफ्ट सर्फेस में ज्यादा स्पीड दे पाते हैं ऐसा क्यों? कुछ यहाँ पे बाउंड लेयर का concept लगता है आप सब लोग को मालूप है अगर आप उपर देखे तो एक rough ball जो होगा वो जो आपको boundlier form करेगा वो होगा turbulent boundlier और turbulent boundlier का जो आपका cd की value होती है drag force की value होती होती है कम और drag force की value कम होगी तो जादा स्पीड से जाएगी comparatively अगर smooth आपने surface रखा है तो laminar boundary layer form हो रहा होगा और laminar boundary layer form हो रहा होगा तो आपकी speed कम रहेगी तो इसलिए हम आप rough तो कर नहीं सकते surface को तो हम dimple provide कर देते हैं हमारे golf के ball में है ना interesting